करते हैं तो है पच्छता लिए आप इंसा करते हैं तो आप इंसा के लिए पच्छता लिए आपको दोश अपने दुश्क्रित्य में अवैश्य दिखता जी गिंटो अपने आप में नहीं क्योंकि दोश आप अपने से बाहर ढूंडते हैं उसके कारण अपने सिफरे तक करके देखना चाहते हैं कि यदि आप ऐसा नहीं करेंगे तो अपने एहम को अपने एंकार को सुरक्षत कैसे रख पाएंगे और इसके लिए सबसे सरन मात्यम बन जाता है पश्चता तपस्या तो सभी करते हैं कि तो केवल अपने स्वाथ कोई भी इश्वर को प्राप्त करने के लिए तपस्या नहीं करता कोई भी तपस्या इसले नहीं करता कि उसकी भक्ति उसके अराध्य तक पहुंच जाएं मृत्यू चाहते हो दो मुक्ति चाहते हैं किंतो मृत्यू से मुक्ति प्राप्त नहीं नहीं मृत्यू जीवन का अंतु पुदी कि फिश्टी ही जीवन प्रकाश ही जीवन और यदी जब हम नेत्र खोले हैं और हमें प्रकाश के अनुपूती नहीं तो इसका ये अर्थ नहीं कि प्रकाश कहीं नहीं कि प्रकाश है आवाशकता है तो अपने नेत्र खोल कर अंधकार के परे देते हैं कि इस संसार में उन्नती तबी संभव है जब इस संसार में समानता हूं मराबरी कि को सर्वशक्तिशाली ही नहीं रहेगा तो को निर्बल नहीं होगा कि यदि कोई बड़ा नहीं होगा तो कोई छोटा ही नहीं रह पाएगा चप्ति कैसा संतल उनको संतले तरखनाने वार है क्योंकि इस शापून प्रग्रती प्यप्तिकत होगी तो केवल अपने स्वार थे अपने उथार ता किसी मित रहती इस शाही वो विश्य है यो व्यक्ति के हिदय में ना हारने की में तुकांशा को जन्म देती जीतने की इस विवश्ता से ग्रसित मनुष्य धर्मधर नयाय अन्याय उचित अनुचित का ग्यान भूल जाता है संवे इतना करुना भूल जाता है उसे स्वरन रहता है तो केवल जीतना अले वच्छाल कपट के माध्यम से ही क्यों ना हो एक असुर था एक रिप एक दिन मों ब्रह्म लोग गया और बड़ी चालाखी से उसने ब्रह्मतेव से चारोवेत प्राथ कर ली और जाके समुत्र में छुप गया चुंकि सारा अग्यान बेदों में नहीं थे इसलिए संसार से सारा अग्यान चलागी जब अग्यानता का अन्दकार पहलता है तो अधरू बढ़ने लगता है अग्वान विश्नु सब देख रहते उन्हें ग्याद था कि शीग्रव प्रत्वी लोग पर प्रले आने वाला है एक्ग्रव के साथ चारोवेत भी लुप्त होने का भय था ब्रह्मदेव स्विजन करता है प्रेदों के आभाव में उनर जन्म की प्रक्रिया को पुनस्थापित करना अत्यन तकटित इसलिए है क्रिव से उन वेदों को पुने प्राप्त करना अनिवार ने था तो बगवान विष्णु ने क्या किया अगवान विष्णु ने मत से रूप धारन किया वो एक मचली बने और इल मेल परे था नाजा सत्यवरत स्नान कर रहे थे इस जोड़ी से मचली ने के हाथ में आगे है इतनी सुटीवर्ट पर गवान विष्णु हाँ जाजा सत्यवरत उस मचली को जल में छोडने जाही रहे थे कि उस मचली में बड़ी मचलीयों का भाय जदाते हुए उनसे भीनेदी की उनसे कहा कि वो उसे अपने साथ ले चले ताजा सत्यवरत अत्यंत दयालूत मचली को अपने कमंडल में शरन दे दी और अपने महल मिले दे किंदो रात भर में मचली तनी बड़ी हो गए कि कमंडल में रह पाना उसके लिए सम्मभी नहीं था और उसका बड़ा आकार देखने के पश्चार राजा सत्यवरत ने उसे कमंडल में से निकाल कर एक मटकी में डाल दिया मटकी में डालने के पश्चार उसका अकार कुना बड़ा हो गए तो राजा सत्यवरत ने उसे मटकी में से निकाल कर एक सरोर में रख दिया किन्त उस एक ही रात में सरोवे में रखने के पश्चात भी उसका आकार इतना बढ़ा हो गया कि उसे नदी में रखना बढ़ा किन्त नदी में रखने के पश्चात भी उसका आकार पुना बढ़ा हो और इतना बड़ा हो गया कि यदि उसे महासागर में नहीं रखा जाता तो उसकी मित्यूनिश्चिन थे ताजा सत्य तद उसे महासागर की ओर ले कि चुंकि राजा सत्य उरत तपस्वी थे ज्यानी थे उन्हें आबास हुआ कि यह कोई साधारन मचलीने स्वयम शाक्षाद भगवान कि टो ऑध्वान विश्चैन भागवान विश्चैनी राचा सत्य रद की उतारता से अत्यम्त प्रसंदत है। इसलिए उन्होंने आजा सत्य व्रत को मत से रूपतारन करने का कारण बतायो्स किन्तों आप सब तरिश्यों के साथ साथ अनाज वह नस्पतीव अशुदों की प्रत्येक प्रजाती के बीज और प्रत्येक पशु का एक एक जोड़ा लेकर एक विशाल नौका में सवार होकर मेरी प्रतीक्षक कीजेगा केवल एक स्थान ऐसा होगा जिसकी उचाईयों कुछ चल्चो नहीं पाएगा मैं लोटूंगा और आपको वान लेके चलूगा ऐसा कौट साथ था था इमाले पर अर्था तुम्हारी मादा के पेदा ही मामाद फिर क्या हुआ एसा कहके बगवान विश्णू समोत्न में चलेगे और अपने मत से रूप में उन्होंने हेक्करव को ठोंड निकारा उस्तुष्ट का बद्द करके पेदों को पुना प्रावत कर गया तो क्या प्लेले आया हाँ ठीक साथविद किन्त बगवान विश्णू के आदेश अनुसार ताजा सत्ते उरत एक विशाल नौका में उनकी प्रदीक्षा कर रहे थे तभी विश्णूजी एक सीन्ह वाली विशाल स्वर्णमत सरूप में प्रकटू नौका को मत्से से किया दिया और विश्णूजी ने अपने बजन अनुसार उन सब को हिमाले तक सुरक्षित पहुचाया